आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ Classes का यूट्यूब चैनल पर। थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा, department आज की डेट में Interest के ऊपर भी penalty लगा रहा है। अरे सर ये क्या बता रहे हो, Interest के ऊपर भी penalty लगा रहा है? Answer is yes. अब आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना ये penalty लगाना सही है या गलत है। आज ही 30 मई 2024 को एक नोटिस आया है। केस समझना, केस क्या था भैया? केस क्या था कि क्लाइंट ने आईटीसी ज्यादा ले लिया था और फिर उस आईटीसी को डीआरसी जीरो थ्री से रिवर्स कर दिया। अब भैया अब आप ये कहोगे सर अगर डीआरसी जीरो थ्री से रिवर्स करा था तो क्लाइंट को Interest देना था, तो क्लाइंट ने Interest भी दे दिया, लेकिन जितना उसके हिसाब से कैलकुलेशन बनती थी उसने उतना Interest दे दिया। अब यहाँ पर department ने क्या करा, department ने कहा कि भाई तुमने ना दो लाख नब्बे हजार रुपए का Interest कम पे किया है और Interest आपने क्योंकि कम पे किया है तो आप मुझे एक लाख इक्यासी हजार की penalty भी लगा दो। तो यहाँ पर department आपको एक लाख इक्यासी हजार की penalty लगा रहा है, क्या ये सही है? कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना, क्योंकि यहाँ पर टैक्स अमाउंट जीरो है। यहाँ पर department अपने डीआरसी जीरो वन में टैक्स अमाउंट नहीं मांग रहा है, सिर्फ और सिर्फ penalty मांग रहा है। तो क्या ये penalty amount under section 73 जो लगाया है क्या ये सही है? क्योंकि department ने इसकी कोई कैलकुलेशन नहीं दी, इसकी कोई क्लैरिफिकेशन नहीं दी। तो अब क्या ये जमा करना पड़ेगा या इसके अगेंस्ट जब हम रिप्लाई डालेंगे या हम अपील डालेंगे क्या ये penalty अमाउंट बच जाएगा? एज पर माय अंडरस्टैंडिंग ये penalty अमाउंट बिल्कुल गलत है। सर आप इसे गलत क्यों कह रहे हो? पहली चीज यहां पर समझो, यहां पर टैक्स अमाउंट नहीं है। जब टैक्स अमाउंट नहीं है तो आप सेक्शन 73 में penalty काहे की लगा रहे हो? Interest मैंने पे नहीं करा, Interest में पे करने को तैयार हूं। इसके अलावा अगर आप देखोगे जो डीआरसी जीरो वन आया है, डीआरसी जीरो वन को हमने ऊपर से लेकर नीचे तक पढ़ लिया, उसमें क्या लिखा हुआ है कि भाई साहब एएसएमटी टेन हमने इशू करा था और एएसएमटी टेन इशू करने के बाद हमने उसका रिप्लाई भी दिया था और हमने अपने रिप्लाई में लिखा भी था कि भाई जो तुमने आईटीसी जो हमने तुम्हारा लिया था वो हमने डीआरसी जीरो थ्री के से जमा भी कर दिया, तो अब हमारे पास कोई भी टैक्स की लाइबिलिटी नहीं। रही बात जो तुम्हारा Interest था, जो तुम्हारा Interest था वो हमने अपने हिसाब से डेढ़ लाख रुपए जमा भी कर दिया, लेकिन तुम मांग रहे हो चार लाख का Interest, तो हमने उसे जमा नहीं करा, तो उस Interest पे इन्होंने लगा दिए penalty. तो अगर आप पूरे नोटिस को ध्यान से पढ़ोगे कहीं पर भी penalty की बात है ही नहीं, सिर्फ आईटीसी रिवर्सल की बात थी और वो आईटीसी हमने रिवर्स कर दिया था। Interest की बात थी, वो हमने Interest दे दिया था। आप इनका पूरा नोटिस पढ़ लो, कहीं पर penalty की बात नहीं है। लास्ट में आके अर्थदंड penalty लिख दिया एक लाख इक्यासी हजार, Interest लिख दिया दो लाख नब्बे हजार। तो बहुत सारे हाई कोर्ट्स ने हमें ये चीज बताई है कि जब भी आप कभी ऐसा नोटिस दे रहे हो, मैं मानकर चल रहा हूं लास्ट डेट है नोटिस की, लेकिन कैलकुलेशन तो दोगे ना भैया, ये penalty किस अमाउंट पे लगी, कौन से सेक्शन में लगी, आप सेक्शन तो बताओगे, आप सिंपल ये थोड़ी लिख दोगे सेक्शन 73 में penalty लग गई। आप हमें बताओ सेक्शन 73 में किस प्रोविजन में लगी। भाई सेक्शन 73 कहता है 10% की penalty लगेगी या दस दस हजार रुपए लगेगी, तो वो चीज बताओ ना आप। क्या ये नोटिस में बिना अमाउंट बताए डायरेक्ट ऐसे एक लाख इक्यासी हजार एक सौ चौरासी रुपए, पता नहीं अमाउंट कैसे निकला, ठीक है, क्या ये penalty लगाना सही है? कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ। दो लाख नब्बे हजार रुपए का इंटरेस्ट, ठीक है ना, बिना कोई कैलकुलेशन दिए क्या लगाना सही है? मेरे हिसाब से ये गलत है। तो भैया यहां पर मेरी department से रिक्वेस्ट है कि भैया जब भी आप अपने नोटिस दे रहे हो तो आप प्रॉपर नोटिस दो। अब इस नोटिस का रिप्लाई कैसे करना है, ये सारी चीजें हम अपने GST लिटिगेशन कोर्स में आपको सिखाते हैं। तो अगर आपने अभी तक लिटिगेशन कोर्स ज्वाइन नहीं करा जो हर संडे होता है, तो फटाफट से उसे ज्वाइन कर लीजिए। सर मैं तो आपकी वीडियो लेट देख रहा हूं, मेरी तो एक क्लास निकल गई, टेंशन मत लो, एक क्लास निकल गई उसकी हम रिकॉर्डिंग आपको दे देंगे, हमारा ऐप डाउनलोड कर लो। और अगर आपको पूरा GST कोर्स सीखना है तो GST का अर्जुन कोर्स ले लो। मुझे पता है तुम लोग ITR में बिजी हो, तुम लोग कह रहे हो सर अभी ITR का सीजन चल रहा है, ITR ही ITR करेंगे, तो इसलिए ITR 1 से लेके ITR 7 तक के कोर्स लॉन्च कर दिए। हर संडे एक ITR तुम्हें सिखाऊंगा। तो अगर किसी को ITR का सेशन ज्वाइन करना है तो कंप्लीट ITR का सेशन भी ले सकते हो। अपना जून जुलाई अगस्त में बढ़िया ITR फाइल करके अच्छे पैसे कमा सकते हो, सही ITR फाइल कर सकते हो। आपको वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करना और कमेंट में अपना व्यू जरूर देना। चलिए इस वीडियो को यहीं पर क्लोज करते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you for watching.